Hello everyone, welcome to PRAKSHI CLASSES. Today we are again back on our series Mathematical Reasoning section. This mathematical reasoning section for uh, is important for HTET PGT common section as well as for the NTA NET paper 1. बेटा आज के जिस वीडियो में हम एक HTET PGT में जो आया हुआ है क्वेश्चन उसको डिस्कस करेंगे। 2019 के HTET PGT में जो कॉमन सेक्शन में पेपर आता है, जो आपका जनरल एप्टीट्यूड होता है, जिसमें आपका मैथमेटिकल टेस्टिंग होती है, जनरल अवेयरनेस की टेस्टिंग होती है, जो वो कॉमन सेक्शन होता है, उसमें आपका 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है और एक क्वेश्चन हम एनटीए नेट पेपर वन से सॉल्व करेंगे, ठीक है। जितने भी ये दो क्वेश्चन हैं, दोनों ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पेपर में आए हुए हैं और इनको सॉल्व करने से आपका कंसेप्ट बिल्डअप होगा और अगर आपका कंसेप्ट बिल्डअप हो जाएगा तो आप इजीली इन सारे टॉपिक्स के जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँ आप उन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को टिक सही टिक करके आओगे, ठीक है। तो PRAKSHI CLASSES के साथ आप लोग जुड़े रहिए और कंसेप्ट को समझिए। कंसेप्ट के बाद हम कैसे आंसर निकाल रहे हैं उसको समझिए। जहाँ पर भी आपको डाउट आता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपके डाउट्स को हम पूरा रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको लगता है कि माय मेरे आंसर करने से आपको नहीं समझ आ रहा तो आप लोग तब भी मुझे बताइए, मैं आपको वीडियो बनाकर एक्सप्लेन कर दूँगी कि इस क्वेश्चन में हमने ये चीज़ करी है और आपको जिस पॉइंट पे भी डिफिकल्टी आ रही है वो पॉइंट हाईलाइट करके दोबारा समझा दूँगी, ठीक है। सो PRAKSHI CLASSES के साथ जुड़े रहिए और जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं हम लोग डिस्कस कर रहे हैं और कंसेप्ट्स को एमसीक्यूज के साथ सीखिए और अपने एग्जाम को क्रैक करिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस ऑन कर दीजिए कि जैसी कोई नई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं आज की वीडियो का। हमारा जो पहला क्वेश्चन है बेटा ये है, in a class 20% of boys have blue eyes and 10% of girls have blue eyes, ठीक है। एक क्लास है, एक क्लास में कुछ बॉयज हैं और कुछ गर्ल्स हैं। जितने भी बॉयज हैं उन, उस, उन बॉयज में से जो 20% बॉयज हैं उनकी ब्लू आईज है और जितने भी गर्ल्स हैं, ठीक है, जितनी भी गर्ल्स हैं उन गर्ल्स में से, हाँ, जितनी भी गर्ल्स हैं उन गर्ल्स में से ओनली 10% जो गर्ल्स हैं उनकी ब्लू आईज है, ठीक है। अब आगे क्या लिखा है, if the ratio of boys to girls, इसमें लिखा है कि ratio of boys to girls in class, इसका मतलब क्लास में बेटा, क्लास में तो टोटल बॉयज होंगे, ठीक है, जितने भी बॉयज होंगे और टोटल गर्ल्स होंगी। जो टोटल बॉयज हैं वो 4 और जो टोटल गर्ल्स हैं वो 3, that means class में जो बॉयज और गर्ल्स का रेशियो है वो फोर is to three है। अगर 3 गर्ल्स हैं तो 4 बॉयज हैं, ये रेशियो हमें गिवन है क्लास का।
Then what is the portion of the students in the class having blue eyes? आपसे पूछ रहा है कि कितना पोर्शन है स्टूडेंट्स का क्लास में। क्लास में बेटा कितने बच्चे होते हैं? बॉयज प्लस गर्ल्स होते हैं, और बॉयज प्लस गर्ल्स को हम क्या बनाते हैं? स्टूडेंट्स बनाते हैं। तो बेटा ये पूछ रहा है कि कितना पोर्शन है स्टूडेंट्स का क्लास में जिनकी ब्लू आईज है। स्टूडेंट्स कितने होते हैं? बॉयज प्लस गर्ल्स दोनों ही स्टूडेंट्स हैं मिलाकर। इन टोटल स्टूडेंट्स में से ऐसा कौन सा पोर्शन है स्टूडेंट्स का जिनके पास ब्लू आईज है? ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। जो ये क्वेश्चन आया हुआ है ये बेटा आपका NTA NET paper one twenty first June 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये आया हुआ है। और इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले क्या करिए, जो आपके पास गिवन इंफॉर्मेशन है वो लिख लीजिए। जैसे ही आप अपनी गिवन इंफॉर्मेशन को लिख लेते हो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपके पास ये ये चीजें गिवन है और इन सब चीजों को यूज करके आप क्या-क्या स्टेप्स पे आ सकते हो, ठीक है। अगर आपको खुद करना है तो आप लोग वीडियो को पॉज करें और, अ, अपने आप सॉल्व करें। अगर आपको नहीं समझ आ रहा कि इसमें क्या करना है तो आप लोग मेरे साथ वीडियो को कंटिन्यू देखें, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला, हमेशा चीजों को गिवन जो चीज होती है वो लिख लिया करो। तो पहले मैंने लिख लिया कि बॉयज जो हैं उसमें से 20% बॉयज हैं ब्लू आइज, जिनके पास ब्लू आइज हैं। जो टोटल गर्ल्स हैं क्लास में उसमें से 10% जो गर्ल्स हैं उनकी ब्लू आइज हैं। फिर मुझे और इन्फॉर्मेशन क्या दी हुई है कि क्लास में सारे बच्चे मिलाकर हैं कितने, बॉयज हैं और गर्ल्स हैं। तो total boys upon total girls का जो रेशियो दिया हुआ है फोर अपॉन थ्री दिया हुआ है। फोर इज टू थ्री को बेटा आप फोर अपॉन थ्री भी लिख सकते हो, ठीक है। इसका मतलब ये फोर अपॉन थ्री है, ठीक है। Portion of students having blue eyes, तो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है कि कितने स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स मीन कितने बॉयज प्लस कितनी गर्ल्स हैं, दोनों का मिलाकर जिनकी ब्लू आईज है, ये हमें निकालना है। अगर आप देखें मैंने लिखा है बेटा टोटल स्टूडेंट सेवन। क्यों लिखा है मैंने टोटल स्टूडेंट सेवन? एक बात बताओ, मुझे क्या दिया हुआ है कि total boys is to total girls कितना दिया हुआ है, फोर इज टू थ्री। इसका मतलब अगर मेरी ये क्लास है, इस क्लास में तीन गर्ल्स हैं, बेटा तीन गर्ल्स है ना, टोटल गर्ल्स तीन है। अगर इस क्लास में मेरी तीन गर्ल्स हैं तो इसी क्लास में कितने बॉयज हैं, चार बॉयज हैं, तो टोटल बॉयज चार हैं। तो बेटा इस जो बॉक्स है उसमें बच्चे कितने हैं, one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven, that means total students कितने हैं, सेवन स्टूडेंट्स हैं। ये पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है। अब जब टोटल स्टूडेंट सेवन है, उस सेवन में से जो चार बच्चे हैं वो बॉयज हैं और तीन बच्चे जो हैं वो क्या हैं बेटा, गर्ल्स हैं। ये पॉइंट भी क्लियर, ठीक है। बट इन सेवन में से चार, तो हम इसको कैसे बोलेंगे, फोर बाय सेवन जो है वो बॉयज हैं और गर्ल्स जो है वो थ्री बाय सेवन है। ये क्यों लिखा, ये इसलिए लिखा बेटा क्योंकि हमें जो गर्ल्स, बॉयज और गर्ल्स का रेशियो दिया हुआ है four upon four is to three दिया हुआ है। तो आप फोर को ऊपर रखेंगे क्योंकि बॉयज फोर डिनोट कर रहा है और फोर प्लस थ्री कितना होता है, सेवन। टोटल सेवन बच्चे हैं, उसमें से चार बच्चे क्या हैं, बॉयज हैं।
गर्ल्स को आप ऊपर रखेंगे थ्री और टोटल कितने बच्चे हैं? सात। इसका मतलब जो बॉयज़ हैं वो फोर बाय सेवन है और जो गर्ल्स हैं वो थ्री बाय सेवन है। सेवन में से फोर जो बॉयज़ हैं और सेवन में से जो थ्री हैं वो गर्ल्स हैं। तो हमें ये पता चल गया कि बॉयज़ कितने हैं और ये पता चल गया गर्ल्स कितनी हैं। मैंने सिंपल सिर्फ़ फोर इसलिए नहीं लिखा बेटा क्योंकि ये फोर, ये बेटा फोर इस टू थ्री है, ये फोर्टी इस टू थर्टी भी तो हो सकता है। ज़ीरो ज़ीरो काट दिया उन्होंने इसलिए फोर इस टू थ्री। तो मुझे ये नहीं पता कि क्लास में चार बॉयज़ और तीन गर्ल्स हैं या क्लास में चालीस बॉयज़ या थर्टी गर्ल्स हैं। इसलिए जब भी चीज़ें हमें रेशो में गिवन होती है तो हमें रेशो में ही इसको प्रेजेंट करना पड़ता है। अगर आप देखें, आप इसमें बोलेंगे मैम आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि बॉयज़ फोर हैं, ठीक है, बॉयज़ फोर हैं ये मुझे भी पता है, बट बेटा बॉयज़ फोर तब हैं जब हम रेशो में बात कर रहे हैं। तो टोटल बच्चे सात हैं, उस सात में से जो चार पोर्शन है वो बॉयज़ हैं, तो इसलिए मैंने इसको पोर्शन में लिखा है क्योंकि हमें पोर्शन में ही गिवन है रेशो, ठीक है। फिर उन्होंने बोला कि जो बॉयज हैं वो चार बाय सात हैं, पर वो बॉयज क्लास के बॉयज हैं, उन्हीं क्लास के बॉयज में से ट्वेंटी परसेंट ऐसे बॉयज हैं जिनकी ब्लू आईज है। बेटा टोटल बॉयज मान लो ये चार बाय सात है, इनमें से कुछ पोर्शन ये बीस परसेंट है, इनमें से बीस परसेंट जो बॉयज हैं उनकी ब्लू आईज है। तो बेटा अगर मुझे पोर्शन निकालना होगा मैं क्या करूँगी, बीस परसेंट किसका, बॉयज का, बॉयज है कितने, फोर बाय सेवन, तो बीस परसेंट को हम कैसे लिखते हैं, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड और इंटू बीस परसेंट किसका, तो उसको हम मल्टीप्लाई बोलते हैं, इंटू फोर बाय सेवन। यहाँ तक क्लियर? ये जीरो से जीरो कटा, ये वन दा, ये फाइव दा। बेटा फोर इंटू वन होता है फोर और सेवन इंटू फाइव होता है थर्टी फाइव, तो ये आ गया फोर बाय थर्टी फाइव। कहने का मतलब है कि चार बाय सात हमारे टोटल बच्चे हैं, टोटल बॉयज हैं, उन चार बाय सात में से चार बाय पैंतीस जो हैं वो हमारे क्या हैं बेटा, वो हमारे वो बॉयज हैं जिनकी ब्लू आईज है। सिमिलरली हमारे पास जितनी गर्ल्स हैं, कितनी गर्ल्स हैं, थ्री बाय सेवन है, उस थ्री बाय सेवन का टेन परसेंट कितनी गर्ल्स हैं जिनके ब्लू आईज हैं, तो टेन परसेंट आपने ऐसे लिखना है और गर्ल्स कितनी है थ्री बाय सेवन, जीरो का जीरो गया, ठीक है, थ्री वन द थ्री और सेवन इंटू टेन सेवेंटी, तो बेटा थ्री अपॉन सेवेंटी, तो थ्री बाय सेवन जो है वो टोटल गर्ल्स हैं। इस थ्री बाय सेवन का दस percent that is three by seventy जो है वो हमारी वो गर्ल्स हैं जिनकी ब्लू आईज है, ठीक है। बेटा अब मेरे पास ये फोर बाय थर्टी फाइव वो बॉयज हैं जिनकी ब्लू आईज हैं और थ्री बाय सेवेंटी वो गर्ल्स हैं जिनकी ब्लू आईज हैं। मुझे निकालना क्या था, मुझे निकालना था कि कितने स्टूडेंट्स हैं जिनकी ब्लू आईज हैं। स्टूडेंट्स मतलब बॉयज प्लस गर्ल्स, राइट। तो बॉयज कितने हैं, four by thirty five boys हैं जिनकी ब्लू आईज है और थ्री बाय सेवेंटी क्या है, गर्ल्स हैं जिनकी ब्लू आईज है। अब फोर बाय थर्टी फाइव Plus three by seventy का क्या किया, एलसीएम लिया, थर्टी फाइव और सेवेंटी का एलसीएम लिया तो बेटा सेवेंटी होता है। सेवेंटी को थर्टी फाइव से डिवाइड किया तो टू, टू को फोर से मल्टीप्लाई किया तो एट, ये देखो एट लिखा हुआ है, प्लस का प्लस, सेवेंटी को सेवेंटी से डिवाइड किया वन, वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री तो थ्री, एट प्लस थ्री कितना होता है इलेवन, और डिवाइड में क्या है सेवेंटी। इसका मतलब क्या है, ये इलेवन बाय सेवेंटी ऐसे क्यों आंसर आ रहा है, क्योंकि बेटा हमारा जो क्वेश्चन था, हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि कितना पोर्शन, पोर्शन का मतलब होता है हमेशा रेशो फॉर्म में, कि कितना पोर्शन जो है स्टूडेंट्स का उनकी ब्लू आईज है, ठीक है। तो हमारे पास ऐसे ग्यारह बच्चे हैं जिनकी ब्लू आईज है। कितने में से टोटल बेटा सत्तर बच्चे हैं, उन सत्तर बच्चे में से ग्यारह बच्चे ही हैं हमारे पास जिनकी ब्लू आईज है। अब क्लियर हुआ? देखो बेटा हमारे पास इसका मतलब क्लास में जो टोटल बच्चे हैं वो सत्तर हैं, पर हमने अभी क्या माना था कि सेवन है, तो इसलिए मैंने खाली चार नहीं लिखा था बॉयज, मैंने, मैंने फोर बाय सेवन लिखा था बॉयज। ये समझ आया अब क्यों हमने नंबर ऑफ बॉयज चार क्यों लिखा या नंबर ऑफ गर्ल्स चार, नंबर ऑफ गर्ल्स तीन क्यों नहीं लिखा? हमने number of boys four by seven और थ्री बाय सेवन क्यों लिखा? क्योंकि बेटा हमें रेशो में गिवन है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता कि कितने बच्चे हैं, इसलिए जब भी आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता, जब भी आपको क्वेश्चन रेशो में फॉर्म में गिवन है, तो आप भी उस क्वेश्चन को रेशो के फॉर्म में ही क्वेश्चन करते हुए चलेंगे, आप नहीं अज्यूम कर सकते, ठीक है। तो इसका जो फाइनल आंसर आ रहा है वो है eleven by seventy. That means total students हमारी क्लास में सेवेंटी हैं, उन सेवेंटी बच्चों में से ग्यारह बच्चे जो हैं उनकी ब्लू आईज हैं। अब उन ग्यारह बच्चों में से कुछ बॉयज होंगे और कुछ गर्ल्स होंगी, ठीक है। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है D option is the correct option, that is answer क्या है हमारा डी, इलेवन बाय सेवेंटी। क्लियर हुआ पॉइंट, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। I hope ये आपको क्वेश्चन क्लियर हुआ हो। अगर कोई भी डाउट होता है आप लोगों को तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको इस पॉइंट पे नहीं समझ आया, मैं दोबारा उस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगी, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपका HTET PGT 2019 के पेपर में आया हुआ है और ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और इसके चांसेस बहुत हैं क्योंकि ये क्वेश्चन, अ, ये क्वेश्चन कंसेप्ट वाइज है बहुत ज़्यादा, तो इसमें आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत है। अगर आपका कंसेप्ट रेडी है, अगर आपको इस टॉपिक का कंसेप्ट आता है तो, तो फिर आप फटाफट कर लेंगे, फिर तो आपको दिमाग लगाने की भी जरूरत नहीं है, बस कैलकुलेशन की और आंसर निकल गया, ठीक है। अगर क्वेश्चन पढ़ें तो the least perfect square number which is exactly divisible by ten, twelve, fifteen and eighteen is eight seventy six और नाइन हंड्रेड और nine eighty one and D is one zero two four. आपसे पूछ रहा है कि ऐसा एक नंबर बताइए जो ये नंबर टेन से भी डिवाइड हो, ट्वेल्व से भी डिवाइड हो सकता है, फिफ्टीन से भी डिवाइड हो सकता है और एटीन से भी डिवाइड हो सकता है, as well as this number must be a least, least मतलब सबसे छोटा नंबर होना चाहिए, as well as it must be a perfect square number.
परफेक्ट स्क्वायर नंबर का मतलब होता है कि उसका स्क्वायर रूट इजीली निकल सके और परफेक्ट हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं 400 की बात करूँ तो 400 का जो 400 का अगर मैं स्क्वायर रूट करूँगी तो 20 आएगा। That means 20 का स्क्वायर क्या होता है 400 और 400 का स्क्वायर रूट करूँगी तो 20 तो स्क्वायर रूट इजीली निकल गया इसका। इजीली मतलब पूरा का पूरा स्क्वायर रूट निकलना चाहिए, ठीक है, पॉइंट में नहीं निकलना चाहिए। तो 400 is a square number. बात क्लियर हो रही है? ऐसे 20 is not a square number, क्योंकि 20 का स्क्वायर रूट आप करेंगे तो 20 का स्क्वायर रूट प्रॉपर होगा ही नहीं, पॉइंट में निकलेगा। 25 का आप स्क्वायर रूट करेंगे तो 5, तो it is a proper number, तो 25 is a perfect square. But least हो, पहला पॉइंट ये है लीस्ट हो, सबसे छोटा नंबर हो। दूसरा पॉइंट ये है कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो, और तीसरा पॉइंट ये है कि वो जो नंबर हो वो इन चारों नंबर से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से देखो बेटा, इन क्वेश्चंस में आपको कैसे पता चलेगा कि आपको एलसीएम निकालना है या एचसीएफ निकालना है, ठीक है। LCM stands for lowest common multiple, lowest common multiple and HCF stand for highest common factor. बेटा जब एलसीएम की बात आती है तो एलसीएम का मतलब होता है कि आपको एक ऐसा नंबर जो सबसे डिविजिबल हो। एलसीएम का मतलब है एक ऐसा नंबर, कॉमन नंबर आपको निकालना है जो सबसे डिविजिबल हो, ठीक है, सारे नंबर से डिविजिबल हो, ठीक है। और एचसीएफ का मतलब होता है highest number divisible by both. कहने का मतलब है यहाँ पर दोनों में फर्क चीज ध्यान से देखना। अगर मैं 15 की बात करूँ तो 15 जो है वो एलसीएम होगा किसका, आपका 3 एंड 5 का। क्यों? क्योंकि ये जो 15 है is divisible by 3 as well as 15 is divisible by 5। तो एलसीएम क्या कहता है? एलसीएम कहता है एक ऐसा नंबर ढूंढो जो सबसे डिविजिबल हो, किससे, जिसका एलसीएम निकाल रहे हो आप। तो एलसीएम आप किसका निकाल रहे हो, 3 और 5 का निकाल रहे हो अगर एलसीएम, तो 3 और 5 का एलसीएम कहेगा ये कि ऐसा नंबर जो 3 और 5 से बोथ से डिविजिबल हो। बात क्लियर हो रही है? ओके, बट जब मैं एचसीएफ की बात कर रही हूँ, एचसीएफ की बात कर रही हूँ तो एचसीएफ मुझे निकालना है अगर 12 और 15 का, अगर मुझे 12 और 15 का एचसीएफ निकालना है तो मैं ऐसा नंबर ढूंढूँगी जो इन दोनों को डिवाइड कर सकता है। मैं ऐसा नंबर ढूंढूँगी जो इन दोनों को डिवाइड कर सकता है। दोनों में फर्क पता चला? एलसीएम में अगर मुझे एलसीएम निकालना है 3 और 5 का, तो मैं ऐसा नंबर ढूंढूँगी जो इन दोनों से डिवाइड हो सकता है। लाइन का ध्यान रखना, ये वर्ड्स लिख लो, बहुत, बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं, एक बार लिख लोगे तो पता चलेगा। एक ऐसा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर सकता है। बात समझ आ रही है? अगर 3 और 5 का मैं एलसीएम ले रही हूँ 15, that means ये जो 3 और 5 है ये 15 डिविजिबल है इनसे, ये कहने का मतलब है 15 डिवाइड हो सकता है इनसे, ऐसे लिख लो। बट अगर मैं एचसीएफ निकाल रही हूँ 12 और 15 का, that is 3, तो दैट कहने का मतलब है ये जो 3 है ये इन दोनों, ये दोनों नंबर इसके टेबल में आते हैं, तो 3 इन दोनों को डिवाइड कर सकता है और हो सकता है, दोनों वर्ड्स अलग अलग है।
तो मैंने क्या बताया, जब हम एलसीएम निकालते हैं तो एलसीएम बोलते लोएस्ट वैल्यू है, पर हमेशा याद रखना बड़ी वैल्यू निकलती है। बट एचसीएफ जो हम निकालते हैं, एचसीएफ का नाम हाईएस्ट होता है पर निकलती छोटी वैल्यू है। देखो क्वेश्चन खुद देख लो ध्यान से, मैंने एलसीएम का नाम दिया लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, लोएस्ट मतलब छोटी है ना, बट अगर मैंने एलसीएम निकालना है तीन और पांच का तो बेटा पंद्रह निकल रहा है, नंबर छोटे हैं और एलसीएम की वैल्यू बड़ी आ रही है। याद रखना लो एलसीएम का नाम सिर्फ लोएस्ट है पर हमेशा नंबर बड़ी आती है। अगर एचसीएफ की बात करूं तो एचसीएफ नाम में हाईएस्ट है पर वैल्यू छोटी आएगी। देखो बेटा एचसीएफ निकाल रही हूं बारह और पंद्रह का, तो वैल्यू देखो तीन आ रही है। तो कहने का मतलब ये है कि एचसीएफ में सिर्फ नाम का एचसीएफ हाईएस्ट वर्ड है जबकि वैल्यू छोटी आती है, और एलसीएम में नाम का वर्ड लोएस्ट है पर वैल्यू बड़ी आती है। अब क्लियर हुआ? मुझे अब यहाँ पे ध्यान देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, मुझे कह रहा है कि एक ऐसा नंबर ढूंढ के दो जो इन सबसे डिविजिबल हो। तो बेटा ये कहानी मैंने आपको किस में बताई, एलसीएम में ही बताई कि जो नंबर मैं ढूंढूंगी वो इन सबसे डिविजिबल होना चाहिए। बात समझ आई, क्लियर हो रहा है पॉइंट? तो एलसीएम निकालना है। अब ये क्वेश्चन हम करते हैं, ठीक है बेटा, मुझे लीस्ट परफेक्ट स्क्वायर नंबर निकालना है। लीस्ट भी होना चाहिए, लीस्ट का मतलब ऑटोमेटिकली पता चल गया एलसीएम, क्योंकि लोएस्ट को बोलते हैं लीस्ट ही बोलते हैं। तो एलसीएम वर्ड में एल जो आता है वो लीस्ट बोलो, लोएस्ट बोलो, आप कुछ भी बोल सकते हो, स्मॉलेस्ट बोलो, ठीक है। Divisible by this, this, this and this. Least का मतलब है you need to calculate LCM. बेटा एलसीएम निकालने के लिए आप हमेशा क्या करते हैं, फैक्टराइजेशन करते हैं। फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है, उसको छोटे-छोटे नंबर्स में डिवाइड करते हैं, फैक्टर्स बनाते हैं उसके, ठीक है। याद रखना हमेशा एलसीएम निकालते वक्त आप हमेशा फैक्टराइजेशन करते हैं, फैक्टर्स कैलकुलेट करते हैं। टेन, टेन को बेटा कैसे लिख सकते हो, फाइव इंटू टू, तो मैंने लिख दिया फाइव इंटू टू। बेटा ट्वेल्व को कैसे लिख सकते हो, ट्वेल्व को छोटे-छोटे नंबर्स में काटो, two into three into two, two three the six, six two the twelve, तो two into three into two. बेटा फिफ्टीन को कैसे लिख सकते हो, फाइव इंटू थ्री लिख दिया। बेटा एटीन को कैसे लिख सकते हो, three into three into two लिख दिया। इसको बोलते हैं फैक्टराइजेशन करना। अब एलसीएम कैसे कैलकुलेट होता है बेटा, एलसीएम कैलकुलेट करने के लिए आपको हमेशा जो भी नंबर है उसकी हाईएस्ट पावर को देखना पड़ता है। बेटा इसमें पांच और दो आ रहे हैं, तो बेटा अगर मैं बात करूं दो जो है वो एक बार आ रहा है तो मैंने लिख दिया दो। बेटा इस केस में दो कितनी बार आ रहा है, टू इंटू टू, दो बार आ रहा है दो। बेटा इस केस में दो आ ही नहीं रहा तो मैंने क्रॉस कर दिया। और बेटा इस केस में दो कितनी बार आ रहा है, एक बार, तो मैंने लिख दिया दो। बेटा मुझे एक बात बताओ, इन सब में से दो जो है सबसे हाईएस्ट कहाँ है, दो बार आ रहा है, तो हाईएस्ट पावर कितनी है दो की, दो, तो टू टू the four, तो एक यहाँ पे नंबर हो गया, तो यहाँ पे आपने ले लिया टू टू the four, ठीक है।
दूसरी बार अब इसमें ले रही हूँ पाँच। बेटा इसमें एक बार पाँच आ रहा है, लिख दिया। बेटा इसमें तो पाँच आ ही नहीं रहा, क्रॉस। बेटा इसमें पाँच एक बार आ रहा है, लिख दिया। बेटा इसमें तो पाँच एक बार भी नहीं आ रहा, तो इन सब में से पाँच कितनी बार आ रहा है? एक ही बार आ रहा है, तो फाइव की पावर वन, तो फाइव लिख दिया। टू टू the four हो गया और फाइव लिख दिया, ठीक है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट नंबर क्या है? तीन आ रहा है। बेटा इसमें तो तीन एक बार भी नहीं आ रहा, इसमें तीन एक बार आ रहा है, इसमें तीन एक बार आ रहा है और इसमें तीन दो बार आ रहा है। बेटा इन सब में से तीन कितनी बार आ रहा है? ज्यादा इधर आ रहा है, दो बार आ रहा है, तो दो बार आप लेंगे। तो बेटा यहाँ पे आपने लिख दिया तीन बाय तीन। क्लियर हुआ? क्योंकि यहाँ पे दो दो बार आ रहा था हाईएस्ट पावर में, तीन दो बार आ रहा था हाईएस्ट पावर में और पांच एक ही बार आया है। तो बेटा टू इंटू टू होता है फोर, थ्री इंटू थ्री होता है नाइन और फाइव, फोर इंटू फाइव होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी को नाइन से मल्टीप्लाई किया वन एट्टी। यहां तक क्लियर? अब that means 180 एक ऐसा नंबर है जो 10 से भी डिविजिबल है, 180 एक ऐसा नंबर है जो 12 से भी डिविजिबल होता है, 180 ऐसा नंबर है जो 15 से भी डिवाइड हो सकता है एक ही टाइम पे और 18 से भी डिवाइड हो सकता है। That means it is a LCM, that is it is a lowest number. But number तो मिल गया लीस्ट, बट बेटा it is not a perfect square number. बेटा 180 is not a perfect square number. Why? ये कैसे पता चला मुझे? बेटा ये देखो, ये ये दिख रहा है आपको, आपने two into two into three into three into five ऐसे निकाला ना। बेटा स्क्वायर नंबर कैसे बनता है? स्क्वायर नंबर बनता है ग्रुपिंग करके, दो दो के ग्रुप बन के। बेटा टू का दो का ग्रुप है, ये दो का ग्रुप है, ये भी दो का ग्रुप है। बेटा पांच तो अकेला रह गया, पांच का तो कोई ग्रुप ही नहीं बनाया आपने। जब ग्रुपिंग ही नहीं है तो वो कभी भी स्क्वायर नंबर नहीं हो सकता, ये चीज याद रखना। अगर मान लो जस्ट फॉर एग्जाम्पल ये ऐसे लिखा होता three into three into seven into seven, अगर ऐसे होता ना बेटा, ये जो आंसर करके आएगा ये एक स्क्वायर नंबर होगा। क्यों? क्योंकि इसकी ग्रुपिंग हो रही है, ये रहा एक ग्रुप और एक ये रहा ग्रुप। तो ग्रुपिंग अगर हो रही है तो वो स्क्वायर नंबर कहलाएगा। अगर उन डिजिट्स में कोई भी एक सिंगल नंबर अकेला रह जाता है तो कभी भी मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा वो कभी भी स्क्वायर नंबर नहीं हो सकता। इस केस में मल्टीप्लाई करके 180 आंसर आ रहा है। 180 can never be a square number because इनकी ग्रुपिंग हो रही है, इनकी ग्रुपिंग हो रही है, पर बेटा इसकी ग्रुपिंग नहीं हो रही है, अकेला रह गया, इसलिए ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। मैंने लीस्ट नंबर तो निकाल दिया बेटा, बट लीस्ट के साथ मुझे परफेक्ट स्क्वायर नंबर भी निकालना था। तो बेटा 180 को मैं करेक्ट आंसर नहीं मान सकती। क्यों? क्योंकि मुझे परफेक्ट स्क्वायर नंबर बनाना है। अब अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने लिखा है to make a perfect square we need to multiply it by with 5. Why we need to multiply it? बेटा इसका पेयरिंग ये रहा, इसका पेयर ये रहा, इसका पेयर कहाँ है? तो इसके पेयर को बनाने के लिए बेटा मैं 5 से मल्टीप्लाई करूंगी, तभी तो पेयर बनाना। जैसे ही पेयर बन गया मेरा क्या हो जाएगा, स्क्वायर नंबर बन जाएगा। इसलिए मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ा 5 से।
तो देखो मैंने नेक्स्ट में मल्टीप्लाई करके दिखाया आपको, टू टू ऑलरेडी पेयर्ड है, थ्री थ्री ऑलरेडी पेयर है, बट जो फाइव पेयर्ड में नहीं था उसको पेयर में बनाया गया, तो फाइव इंटू फाइव। तो अब वन एट्टी तो पहले ही आंसर आ रहा था इनका, मल्टीप्लाई बाय फाइव किया तो आंसर आ रहा है nine hundred. This 900 is divisible by 10, this 900 is divisible by 12, this 900 is divisible by 15 and this 900 is divisible by 18. तो इसका मतलब ये लीस्ट नंबर तो है, as well as 900 is a perfect square number, क्योंकि इनकी पेयरिंग हो रही है बेटा, जहां पेयरिंग हो रही है तो वहां वो स्क्वायर नंबर है। बात क्लियर हुई, समझ आया कंसेप्ट? तो 900 हमारा करेक्ट ऑप्शन है, तो आपको जो करेक्ट ऑप्शन पे टिक करना है वो है बी ऑप्शन। तो आंसर बी जो है वो हमारा 900 is the correct option, ठीक है। तो ये टॉपिक जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक को प्लीज मिस करके मत जाना, इस पे प्रैक्टिस करो इन टॉपिक्स पे कि एलसीएम क्या होता है, एचसीएफ क्या होता है। अगर आप चाहते हो तो मैं इस पे अलग वीडियो बना सकती हूँ कि एलसीएफ कैसे निकालते हैं, एच एलसीएम कैसे निकालते हैं, एचसीएफ कैसे निकालते हैं, दोनों चीज़ें क्या होती हैं। आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको अगर अलग से वीडियो चाहिए, आपको इस वीडियो में सफिशिएंट नहीं लगा डेटा, कि आपको इतनी ईजिली नहीं समझ आया, तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर दोबारा से नई वीडियो क्रिएट करूँगी, ठीक है। मैं आपके कमेंट का वेट ज़रूर करूँगी, अगर आप लोगों के कमेंट्स आएंगे तभी मैं वीडियो प्रोवाइड करूँगी आपको एचसीएफ एंड एलसीएम के बारे में, ठीक है। तो चलिए, thank you so much for watching this video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो, तो पसंद आई हो कि तो do like the video, do share the video, video पे थम्स अप ज़रूर किया करो। एक लाइक करने में कुछ नहीं जाता आप लोगों का, but at least, uh, I get motivated कि आप लोग को मेरी वीडियोस पसंद आ रही है। एंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए PRAKSHI CLASSES को, और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। So thank you so much once again for watching this video and, uh, अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि कोई डाउट है या अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए या किसी भी कंसेप्ट को ज़्यादा आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए, वो भी आप ज़रूर बताइएगा। So thank you so much once again.